नास्कार सब्सक्राइब को, मैं धनाराम गौर्णमेंट पोल्टरगमी कोलेज जसल मेर से लेक्षिगर, कंप्यूटर साइंच और इंगिनेरिंग डिपार्टमेंट, आज हम डेटा स्टेप्चर और अल्गूरिथम का जो पहले से जाएंच और इंगिनेरिंट चल रही थी, इंटोड़क्शन कर लिया था, उसके आगे का चेप्टर पढ़ेंगे, उसके आगे का पॉइंट पढ़ेंगे, डेटा स्केशन अल्गूरिथम में, लिंक लिस्ट पढ़ रही था, तो लिंक लिस्ट के आज हम ओपरेशन पढ़ें ट्रेवर्स करना, ट्रेवर्सिंग में आप चाहें जो अपरेशन कर सकते हैं, चाहें हर नोड को प्रिंट कर लो, ट्रेवर्सिंग हो जाएगा, हर नोड के साथ कोई अपरेशन कर लो, ट्रेवर्सिंग हो जाएगा, no problem, but at least each and every node should be accessed at least one, that is traversing, then हम counting करना चाहते हैं, नोड क इसे कैसे हो सकते हैं, जैसे मान लेजिए यह हमारी, यह हमारी link list है, मान लेजिए यह हम चाहते हैं कि यह एक, सबसे पहले हम जानते हैं कि यह हमारा start pointer है, दिखनी रहा होगा, start pointer है, तो start pointer है, start pointer basically always points to the first node, यह हमारा पहला node हुआ, यह हमारा first node है, first node, second node always contains, each and every node contains two parts, यह दूसरा node हुआ, यह second node, इस node के भी कितने part होंगे, दो part होंगे, पहला part जो रखता है, data, और दूसरा part क्या होता है, information रखता है, इसकी अगले node की information यानि address, तो suppose एक बहुत अच्छे से example के तोर पर मान लेजिए, इस node का address है 1001, इस address का मान लेजिए address है 3001, इस node का address है 4001, तो इनके value कहा होंगे, और node की value मान लेजिए, node की value पर मान लेते हैं, नोड की value मान लेते हैं, ये node है, इसकी value, आ मान लो 35, इसमें node में value रखने हैं आपको 65, इसमें value node में रखने हैं ये value मान लेजिए 85, तो ये तीन value आपको link list बना करके store करना है, और फिर आपको मान लेजिए हम चाहते हैं कि इनका link कैसे होगा, तो सबसे पहले ये जो start नाम का pointer है, इसकी value क्या होगी पता है, ये पहले node को point कर रहा है, इसका मतलब क्या होगा, start की value होगी 1001, what is the value of start pointer, start pointer, start की value होगी 1001, यि बिस start नाम पोइंटर होगा, और वो किसी memory location, जो value करता है, वो hold करता है, तो इसलिए ये start इसको point करेगा, जैसे ये first node है, ये हमारा क्या एक नोड है, इस नोड की वेल्यू क्या होगी, इस नोड के दो पार्ट है, पहला पार्ट हमारा और ये दूसरा पार्ट में देता है, दूसरे पार्ट में क्या होगा देखोंगे, दूसरा पार्ट पार्ट होता है, पार्ट पार्ट होता है, इसमें एड्रेस वेल्यू होगी, य यह रखेगा 3001, यह 3001 किसका है, 3001 address of next node है, इसलिए इसका इसके साथ में क्या हो जाएगा, ऐसे link हो जाएगा, इसलिए दूसरा node है, दूसरी node के यहां क्या होगी, यहां value होगी 4001, यह 4001, जो location 4001 address location है, इतलिए यह उस address location को point करेगा, जो 4001 है, ठीक है, यह node है, इस node के next card में, आगर कोई node नहीं है, तो इस node के इस card में होता है, क्या null pointer, यानि नल याल यह, इसी साथ से representation होता है, link list का, यह हमारा link list representation होगा, अब आ रहा है, बढ़िया, यह simply link list representation होगा, दीखा, I think थोड़ा गोच, दीखने में दिक्कत होगी, अभी कोई दिक्कत नहीं है, यह चली हम आगे बढ़ते हैं, अब हमारा, हम बात कर रहे हैं, operation की, एक नई sheet खोल लेते हैं, नई sheet खोल के फिर से आपको बताते हैं, अब आपकी बात करते हैं, यह, मान लिजिए, यह हमारा एक start pointer है, यह start pointer, यह point करेगा किसको, that point to the, a node, that node work as a first node, that node work as a first node, and this node have two parts, same way में, this is another node, this is another node, this node also have two parts, and again this is another node, this node again have two parts, okay, first part को हमें पता है कि क्या बोलता है, हैं, first part को हम data part, या info part बोलता है, data part या info part बोलता है, second को हम link part या, link part या next part बोलता है, अब माली जी, तीन नोड है आपके पास, तीन नोड की, sorry, link list है ये, ये simple link list है, जिसको single link list बोलता है, अब इस link list का कैसे value होगा, अब जैसे मैंने अभी इसले में थोड़ा देखनी रहता तो दुबारा बना रहा है, माली जी ये address फिर से माल लो, ये address माली जी ये 101, इसका address है 301, इसका address माली जी 501, तो कैसे value connection होगा, कि पहला जो value है, first node का connection है, वो start की value हमारे क्या है, start की value 101, इसलिए start किसको point कर रहा है, उस memory address को point कर रहा है, उस memory location को point कर रहा है, जिसकी value क्या है, 101, तो 101 होगा, इस हमारे पास माली जी ये link list है, जिसमे value है, कि आपको कह दिया जाए, कि आपको 35, 65 और 75 नाम तीन data आपको link list में store करने हैं, उसके list बना लिए, तो हमें क्या करना है, इन data को store करने के लिए, हमें हर node के data part में तो, यहाँ हो गया 35, यह data part हो गया, दूसरा हो गया हमारा चा, यहाँ हो गया 65, यह हमारा 65 हो गया, तीसरा हमारा data value है 75, तो यह क्या होगी, 75 data element इसमें store हो गया, अब हमें इसका connection करना है, तो जैसे start की value 101 है, तो start 101 वाले node को point कर रहा है, अब इसके जो दो part होगे, next part में क्या होगा, यह link part में address होगा, next का, address किसका होगा, next का, तो यहाँ क्या होगी value, यहाँ होगी 301, तो इसलिए यह point करेगा, उस address location को, जहाँ 301 नाम का node store है, तो यह क्या होगया, 301 को point करेगा, यहाँ क्या होगा, यहाँ होगा 501, यहाँ क्या होगा 501, यहाँ 501 यह push node को point करेगा, जिसकी value 501 है, यह node क्या है, यह node क्या है, यह node हमारा, इस node का, इस list का last node है, इस list का last node है तो last node के next part में हमेशा क्या होता है null होता है क्या होता है null pointer या null value तो इसी सबसे representation होता है तो अभी हम बात कर रहे थे link list operation का तो operation अगर हम बात करते है insertion की अगर insertion operation बात करते है insertion operation की बात करेंगे तो insertion link list में तीन टाइप से होंगे, तीन टाइप से कैसे होंगे भी, तीन टाइप से इंसर्शन होंगे, या तो पहला टाइप कौन सा हो गया, या तो आपको start में node कर, start में कोई node इंसर्ट करना, या दूसरा हो जाएगा, end में कोई node इंसर्ट करना, या तीसरा हो जाएगा, किसी node के बाद या किसी location पे, particular location पे कोई node इंसर्ट करना, किसी location पे या किसी node के बाद पहले या बाद में कोई node insert करना है यह तीन टाइप के operation में होंगे insert संके जैसे यही हमारी link list है अब माल लिजिए आपको एक node insert करना है हम एक example के तोर पर देखना चाहते हैं क्या कि कैसे node insert करना है जैसे मैं चाहता हूं कि एक node में एक node बनाते हैं और आपको first में insert या last में insert करके दिखाते हैं माले जी आपने बनाया एक node जिसकी एक node बनाया हमने yellow एक node बनाया ये node हमने एक node बनाया आप कहा दिया जाए कि आपको एक value 25 इंसर्ट करना है तो 25 पहले सबसे पहले node क्रियेट होगा node क्रियेट होने के बाद में memory मिलेगी इसको उसके data part में data model आपने 25 एक निया data 25 आपको insert करना है तो कहां insert करेंगे ये बताई जाएगी आप यहां insert करना चाहते हो यहां insert करना चाहते हो या mid में कहीं insert करना चाहते हो तो इस type के operations link list में होगे मान लेगी यह insert करना चाहते है first में तो यह एक नया node बना न नाम से इस ना नाम से node बना है इसको कोई memory मिली इसकी memory क्या था 101 था इसकी कोई memory मिली ठीक है इसको मान लेगी यह memory मिला memory address मिला तो कोई जिक्ति क्या कुछ भी हो सकता है value smos 701 701 address मिला इसको हमने node create किया memory allocates किया और इसके बाद में data value डाम ठीक है और यह काम memory allocation वाला काम हाना C programming language के साब से सब्की language के साब से अलग लग होता है dynamic memory allocation C में malloc function अगली slide में पढ़ेंगे तो उसके साब से आपको कोई जिक इतने easily आप कर सकते है तो node create की node के data part में data डागा अब next part में क्या है इस part में कि फिनियत हमें यहाँ add को insert करना तो simple सी बात है यहाँ add करना है तो हम क्या करेंगे सब से पहले start की जो value है वो कहां रख देना है start की जो value है वो कहां रख देना है यहां रख देना है तो start की value यहां रख देना है तो start वाली value वहाँ जाईगी यानि हम क्या करेंगे simple सी बात है कि n के जो next part है n का जो next part है उसमें क्या कर देंगे start डाल दे n के next टाप में क्या डालेंगे start डालेंगे start की value क्या हुजाईगी start की value क्या है start की value 101 है तो यहाँ जैसे हमने 101 डाली जैसे 101 यहाँ डाला 101 तो यह pointer की तरह काम करता है तो simple सी क्या करने लग जाएगा यह उस location को point करेगा जो 101 location पे load है तो यह यहां से यहां पहंच करने लग जाएगा, अब हमें चाहते हैं, अब यह लिंक हटा करके यहां से लिंक होना चाहता है, तो शिल्पल सी बात हम अगला काम क्या करेंगे, अगली लाइन क्या लिखना है, कोडिंग में, या जब अलगोरिफम लिखेंगे तो start equals to क्या डा जैसे हमने डाला क्या, जैसे हम start की value यह, यह 101 की हटा करके, यह जैसे हम start की value क्या डालेंगे, 701, जैसी 701 डालेंगे, तो हमारा क्या हो जाएगा, हमने क्या जाएगा, 701 तो start की value जैसे हमने 701 डाला, तो start का क्या हो जाएगा, लिंक यहां से कटके, उस memory location पे लिंक हो जा अब देखो आपका connection कैसे हो गया, यह start node हो गया, start node के बाद में यह दूसरा, यहां से यहां लिंक हो गया, और यह हमारा आगे लिंक हो गया, तिसे साथ से node insert हो गया, first में सिर्फ दो सिंपल सी line है, ति हमें क्या करना है, end जो नया node बना है, उसके next में start डाल देना है, और start में जो वेलüd है, नए-नाड के address डाल देना हो ति इसे साथ से first में insert हो जाएगा, अब मारीजी आपको next में, last में insert करना है node, मारीजी आपको last में node insert करना है, तो last में insert करने के लिए जय क्या करेंगे, मारीजी आपको, एक node बनाया हमने यहा, तीक है, एकimbsung नया node बनाया, उस node प करने के लिए आपको simple σी value है deiston किया node अब आपको कह दिये जाए कि एक नई value 85 आपको इस node के last इस list के last nead करना कैड़ा 25 को यह नचाब नोड है उसकी मालिभ नाम n है या n1 कहलो उसकी value उसका address मालिभ यह क्या है 801 है तो इसकी data part में data डाल दिया कितना 85 जो इसके next part में हमें क्या डालना है तो जब node create कर रहे हैं तभी तो आप insert करके null करके रख लो कोई दिक्कत नहीं है खाली रखने से ठीक नहीं है कि programming language में दिक्कत ना हो आपको इसलिए आपको null डाल के रख लो ठीक है अब आपको क्या करना है इस node pointer को एक नया pointer करना है टी एक नया pointer declare करना है टी और उस टी से हमने क्या करना है टी को फस्ट से लेके last minute पढ़ना है तो मैंने क्या किया एक मिनट यहां से देखने की कुशिश करना एक नया pointer पढ़ना टी नाम का pointer declare किया उसको अमने initially start से initialize कर दिया यहनी start की value टी में डाल दी इस line का मतलब यह हुआ कि जिस node को टी पउंट कर रहा है उसको अब start point कर रहा उसको दी भी point कर एगा क्योंकि यह start किसको point कर रहा है इसको point कर रहा तो P यहां हो गया कि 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 को गया, इसको point कर रहा है t, तिक, अगली line में हम क्या करेंगे, देखेंगे क्या t का जो next part है, चखेंगे क्या t का जो next part है, क्या वो null है, क्या वो null है, अगर वो null है नहीं है तो हम क्या करेंगे यह loop लगा देंगे while जब तक t का next part null नहीं हो तब तक हम क्या करेंगे तब तक हम क्या करेंगे t की नई value निकालेंगे t बराबर t का next ती बराबर टी का next है इस line से हम क्या करेंगे देखो क्या होता है बड़ी सहंदर line है यह आपने यहाँ t को लिया है t के next में नल है क्या जी null नहीं है तो जब सक not equal to null यह ध्यान रखना यह not equal to null है not equal to null जब सक null नहीं है हम क्या करेंगे t की नहीं value है गी t के equal to t का next कि next में 101 है तो इसके one इसके next में क्या है इसके next में क्या है 301 इसके next में क्या है 301 तो यह sorry तो फर्स्ट में insert करना समझ माया हा यह जो वना इसके next में 301 है तो जैसे t को इसके next हुआ तो t की नहीं value 301 हुई तो t इसको point करने लग जिसकी address अरे गलत sorry sorry 301 वाले को point करने लग गया 301 यह address है फिर हमारा अगला क्या है t को t का next नहीं है तो हम t के equal to क्या डालेंगे t का next t का next में 301 है अब t यहां की बजाए जो address 301 वाला node है उसको पॉइंट करने लग जया फिर हम चैक क्या ती का next नल है क्या ती के next में 507 है तो 50 अब t को इसको 507 हो जाएगा तो ती यहां जाए तो ती के next में क्या है जी नल है तो इस लूप से भार आ जाएगे अब हमारा से पीया है जे आए अब यहँ हैं अड़ करना तो simple शी क्या line होगी देखो टी के next पार्ट में हमें क्या डालना है ती के next पार्ट में हमें ष्लिंजार्याओ नोड बनाया एंवन वो डाल देणा है उन्वन यह लूड़े उन्वन की बेली गाहा एंट जीरुड़ एक ज यह पहुंच करने लगया जिसका एडरेस 801 जिसका एडरेस 801 था तो इसे साफ से लिंग लिस्ट का लाइड होगे तो यह सिंपल से ओपरेशन सिंगल दो दो लाइने की फोड है यह अलगोरिफम लिखेंगे तो देखेंगे और पत्तर के लिए नमस्कार अगले और एक मिनट खैली और उनुड जशते मिनट अगला परोशन हमारा क्या है देख लिजीए ठीन ₲ गिए से कॉंपेट करले इ्नट करें इसंप अनुद्ट से करना थे कोके विए अगर वह बात करते हैं जा कि हमें लाज्ट नोड करना तो आपको पाला नूड द illustrates करना तो यहासे यह यह अब आता है सर्चिंग की बात करते हैं तो ये थोड़ा सा ध्यान रखने की बात है देखो यह एक मिनट के लिए फिर से बताता हूं मैं आपको हमने difference भी देखा था तब भी आपको बताया था कि एक particular array और link list में क्या difference होता है searching जो operation की बात करते हैं तो searching basically searching जो होता है वो searching दो type की होती है programming language में हमने पहले भी देखा कि searching क्या होता है दो type की होती है पहली searching को बोलते है linear search और sequential search as the name suggests sequential search sequential search का मतलब एक data के बाद में दूसरे data को check करेंगे क्या वो desired data है required data है नहीं है तो फिर आगे बढ़ते जाएगे और दूसरा होता है binary search दूसरा क्या होता है binary search binary search में क्या होता भोई binary search में होता है concept क्या ये जो concept है大丈夫 searching concept ये concept very important है लेकिन ये हमारे link list के साथ implement नहीं कर सक्तिया link list के साथ implement नहीं कर सकते मैं इसका difference बताता odpowate में भी था क्या कारण है इसका कारण हे ये है कि हमारे पास जो However, Halloween निस्ट होती है दे consistent कुछ की इसमय जो हमें कार देटा करना होता है तो सुनोड का अड्रेस और पर लास्म अटेटा का अड्रेस लेकर कई हम ینडर में तो जब कि इसमें का पो कशीबल नहीं है यह अगा में से और काम नहीं है इसमें सिरफ लीनियर और स्प्रैल करेंगे सिंपल सा हमारा लिंक लिश्ट बना होगा उसमें पहले नोड को देखेंगे कि बली हुए नहीं है में शागी बढ़ते जाएंगे और एक एग करके हमें इसके साथ नियशिंग करना होगा उके चलिए आगे बढ़ते हैं फिर आता है हमारा सर्चिंग के बाद में ये हमारे उपरेशन होगी सर्चिंग फिर अगली लिस्ट है हाँ ये वर फोटेंट स्लाईद चौड़ा सा ज् और दानिमिक मेमरी अलोकेशन का मतलब कि कैसे मेमरी मिलना है, run execution time, दो टाइप की होती है, static memory अलोकेशन और dynamic memory अलोकेशन, यह dynamic memory अलोकेशन ही है, जो pointer की खुदसूरती या खासियत होती है, इस बज़े से हम इसको यूज करते हैं, size of a function है, seep में, जो क्या करता है, जो यह बत आता है कि particular variable कितनी memory चाहिए उसको store होने के लिए कैसे seek programming language में size of function द्वारा हम किसी भी variable या data type या array या structure की required size in byte में पता कर सकते हैं जब आप इस function का argument पास करते हैं जैसे यह function है यह जो function लिखा आपका यह जो function है size of इस function में जैसे हम कुछ pass करेंगे तो क्या हो जाएगा value पास करने पड़ेगी function है यह parameter तो यह return देगा कुछ value return function है यह जैसे size of age size of age तो यह क्या करता है byte में memory required देता है c plus c में बहुत अच्छा function होता है जिसको बोलता है malloc function यह malloc function का क्या काम होता यह जैसे इस function का प्रियोग memory allocation करने के लिए किया जाता है इस function में argument की रूप में size pass करता है इसलिए size of operator का यह use करेंगे कैसे करेंगे देखते हैं आंगे class में इस function में argument के रूप में size pass करता है यह function specify कि size में जितनी memory allocate करता है उतनी memory space उस को starting address को या variable के pointer को allocate कर देती है और इस function में हम general syntax के आदे किया यह आपका variable नाम है nptr या ptr कोई variable ले सकते हो आप कोई variable a लेलो b लेलो कुछ भी यहां दगना में उसका data type क्या है यानि जो allocate variable है उसका data type क्या है एस ट्रिक लगा करके size of bracket programming में आपके बहुत अच्छे से general syntax याद रखना आपको आपको चलिए आगे देखते हैं फिर आता है मारा क्या यह छोटा सा function है memory allocation का कैसे concept काम करता है यह से dynamic memory allocation की बात करना है तो हमने एक simple सा memory allocation का code लिखा है इसमें एक function लिखा है man int i और int x यह हमारा pointer है देखो यह हमारा क्या है pointer है x यह pointer है यह हमने x को memory दिया है dynamically कैसे दिया यह इसकी type क्या है इसका साथ में strict फिर malloc function फिर इसको कितनी size देना है वहिया कितनी size के लिए memory देना है 10 size के लिए size देना है और इसके बाद में क्या करना है malloc function आपका काम कर जाए ठीक है malloc function आपका काम कर जाए इसके बाद में यह function एक मिनुट के लिए हाँ चलिए size of function यह पास किया इसका integer इसकी byte में कितने में मतलब किसी साब से इसका data type लेगा अगर आप integer पास करेगा तो वो 2 byte single data के लिए यहां 10 data है तो 2 into 10 20 bytes इसके लिए नम्री विज़ो होगे कुल मिला करके यह array बन गया कुल मिला करके 10 element का x नाम का array बन गया इसमें हमने क्या कि एक loop लगा करके फिर हमने print करा दिया print number क्या number है i plus 1 starting value i1 0 है 0 plus 1 1 से लेकर के i की value जैसे जैसे 0 to 4 तक जाएगी so return नहीं 5 है 10 element का 5 element का array बनाया उसको हमने scan कराया नीचे हमने print कर ला है तो simple सा बिना array को declare करे हमने x नाम के variable को memory allocate की और उसका value assign किया value डाली और उसको हम print करा लिए last में नीचे तो कहने का मतलब है dynamically memory डेना किसी variable को यह simple सा code है उसका आगे बढ़ते हैं यह हम पिछली class में भी देखा था एक बार फिर से देखो कि node create करने के एक हमसा पाइस में हमने इस बात बताया था कि self-referential structure का रोल रहता है यह जो structure है यह कैसे काम कर रहा है यह structure self-referential structure काम कर रहा है वो कैसे देखिए यह node नाम करके structure है इसका नाम है node और यहाँ एक data type भी career कर रहा है जिसका नाम है next है उसका जो type है ना वो node है तो यह जो है एक ऐसा structure है जो अपने आपको point कर रहा है ऐसा लिखने से यह जो दो node के पार्ट बने है ना data part और हमारे next part इसी साब से एक memory location को point करेगा यह node नाम का variable node नाम का structure जिसके दो पार्ट होंगे जिसमें data होगा और एक में next होगा तो जब आप उपर लिखिए कि किसी structure के variable में create करते हैं तो memory में एक node data और next node address space create हो जाता है जिसमें आप करमे सोड़ेटा और next node का address स्टोर करते हैं के मेरे साब से काफी लंदी क्लास होगी हम इंसर्शन ट्रेवर्सिंग अगली क्लास में पढ़ेंगे तब तक के लिए भन्नेवाद